Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए एक रिफू वाली वीडियो लेके आई हूँ, जिसके लिए देखिए हमें इस मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को किसी भी फार्मूले या मेजरमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग बहुत इजी तरीके से एक बार देख कर ही इसको कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें इस मशीन की ज़रूरत पड़ेगी और जो है मैंने यहाँ पर देखिए इसका पॉइंट कर लिया है ज़ीरो से वन इसका नंबर, और यहाँ पर डी नंबर वाली सिलाई हमें करनी है। तो आप देख सकते हैं इस मशीन में कितनी सारे नंबर दिए हुए हैं और कितनी सारी जो है टाइप की स्टिचिंग यहाँ पर होती है। तो अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं हर टाइप की स्टिचिंग आप लोग को दिखाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर ले। यहाँ देखिए हमारा ये पैंट जो है फट चुका है, यहाँ से देख सकते हैं। इसको मैं रिफू करके एकदम नया बना लूँगी, जो किसी को भी पहचान में ही नहीं आएगा कि यहाँ पर फटा हुआ था। तो इसके लिए देखिए हमें डी नंबर पे सिलाई जैसे हम लोगों ने सेट करके रखा है, और देखिए जहाँ पर कट है हमें उसको जो है इस तरह से इसको पकड़ना है और एकदम जो इसका कटिंग पॉइंट है हमें वहीं पर स्टिच करना है। और ये जो स्टिच है वो जिग जैग होती है, क्योंकि डी नंबर पे जिग जैग वाली ही सिलाई थी और इससे जो है ये इजीली सेट हो जाती है। देखिए कुछ इस तरह का हमें स्टिच करना है। तो इसमें देखिए एक लाइट भी होती है, जिन्हें अगर आंखों में कोई दिक्कत ना हो इसलिए आप ये वाली मशीन बहुत अच्छी होती है। तो लाइट को मैंने हटाने के लिए कागज़ रख दिया है ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आए इसकी स्टिचिंग। तो देखिए मैंने एक साइड तो इसका कर लिया, देखिए यहाँ पर भी एक कटा हुआ है, हमें यहाँ पर भी इसको स्टिच करना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सेम वैसे इसको स्टिच कर लूँगी। और अगर आप लोग घर बैठे ही कुछ नया सीखना चाहते हैं, घर बैठे ही कटिंग और स्टिचिंग सीखना चाहते हैं, तो चैनल को एकदम डेफिनेटली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हर रोज़ कुछ नया लेके आती हूँ ताकि आप लोग घर बैठे ही सब सीख सके। तो देखिए इसके बाद देखिए फ्रेंड्स एक जगह पे बहुत ज़्यादा फटा होने के कारण हमें इसको मैनेज करने के लिए मैं एक कपड़े का टुकड़ा ले रही हूँ और इसको इसके बैक में रख के उसके ऊपर से स्टिच करूँगी ताकि जो है पूरी तरह से कवर हो जाए इसका कटा हुआ हिस्सा। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो है इसको स्टिच कर लिया है और सेम मैं एक और बार इसको स्टिच कर लूँगी ताकि पूरी तरह से जो है सेट रहे। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया इसकी स्टिचिंग। कितना आसान था और कितना जल्दी हो चुका है देखिए फ्रेंड्स, और एकदम पता ही नहीं चल रहा है कि यहाँ पर कोई भी कट था। तो फ्रेंड्स आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा रोज़ कुछ नया देखने के लिए। तो मिलते हैं कल ठीक साढ़े पाँच बजे नए वीडियो के साथ। कल वाली वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है, तो कल आना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए हर हर महादेव।